हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। ऑनलाइन casino या ऑनलाइन गेम्स जिसमें पैसा लगा के प्ले करते हैं, ये सबसे खतरनाक है, बहुत खतरनाक है, ड्रग्स से ज़्यादा खतरनाक है। क्यों खतरनाक है? क्योंकि ड्रग्स इलीगल है, चोरी छिपे खरीदनी पड़ती है, बेचते खरीदे खरीदते पकड़े जाओ तो बहुत बड़ी सजा होती है। इस चक्कर में बहुत चोरी छिपे, आप ऐसे नहीं गए पान की दुकान पर और ड्रग्स खरीद लिया है, इतना आसान नहीं है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि ऑनलाइन gambling ड्रग्स से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि ऑनलाइन gambling आपके फ़ोन के अंदर है, आप कभी भी प्ले कर सकते हो, और अब तो गवर्नमेंट टैक्स भी लेती है। तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी। और India में ऑनलाइन gambling लीगल भी नहीं है और इलीगल भी नहीं है, इसीलिए बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ भी ऑनलाइन का ऐड करते हैं, पर ऑनलाइन बहुत ख़तरनाक है। मैं अभी थाईलैंड में हूँ, पटाया में, तो यहाँ पर एक सेवन इलेवन स्टोर है, हर चार कदम पर मिल जाएगा आपको। वहाँ पर हर चीज़ मिलती है खाना पीने के लिए, खाना पीना, फल फ्रूट, सब्जी, कॉस्मेटिक, शराब, सिगरेट, सब मिलता है। आपको एक हैरानी की बात बताता हूँ, आप कभी भी सेवन इलेवन में जाना, या सेवन इलेवन खाली थाईलैंड में नहीं है, बहुत सारे देशों में है। मलेशिया में है सेवन इलेवन, सिंगापुर में है सेवन इलेवन, फिलीपींस में है सेवन इलेवन, लाओस में है सेवन इलेवन, कंबोडिया में है, वियतनाम में है, और भी कई कंट्रियों में होगा। ये वो कंट्री है जहाँ मैं गया हूँ। तो उसमें शराब भी मिलती है, पर जब आप जब आप और शराब कहाँ रखी जाती है, जब भी आप बिलिंग काउंटर होता है उसके ठीक बैक साइड में आपको सारी शराब रखी हुई मिलेगी। बियर फ्रिज में रखी हुई मिलेगी, पर जो विस्की होती है वो सब पीछे रखी हुई मिलेगी, विस्की, वोडका, जिन वगैरह ये सब पीछे बिलिंग काउंटर के पीछे रखी हुई मिलेगी ओपन में। आपको पता है सिगरेट कहाँ मिलेगी? सिगरेट भी उसके साथ वाले रैक में मिलेगी, पर आपको सिगरेट दिखेगी नहीं। सिगरेट को कवर्ड करके रखा जाता है। जिस भी ब्रांड की सिगरेट होगी उसमें छोटे छोटे बॉक्स होते हैं, उसमें ढक्कन होता है, उसके ऊपर एक छोटा सा स्टिकर लगा होगा कि वो कौन सी सिगरेट है, ब्लैक एंड व्हाइट स्टिकर होता है ना, वो लगा होगा, फोटोकॉपी करा हुआ। मतलब सिगरेट को छुपा के रखा जाता है। शराब खुली है, बियर खुली है, सिगरेट छुपी हुई है। मतलब कि सिगरेट शराब से भी ज्यादा उन्होंने खतरनाक मानी हुई है। सेम चीज ऑनलाइन सिगरेट की तरह है और ऑफलाइन शराब की तरह है। OFFLINE casino से आप एक बार निकल गए तो आपको दोबारा आने में वक्त लगेगा। आप अपने रूम पे चले गए, आपने वहां पर रेस्ट कर लिया, आपका मन बदल गया, फ्लो टूट गया, आप आपको चलो कल देखते हैं या दो चार दस घंटे बाद देखेंगे। सिगरेट ऑनलाइन casino जो है, ऑनलाइन गेम्स या ऑनलाइन gambling जो है वो सिगरेट की तरह है। जैसे सिगरेट आपकी जेब में रहती है, जब मन किया निकाल के जला लिया, वैसे ही वो सेम सिगरेट की डब्बी के साइज के ही मोबाइल के अंदर रहता है। ऑनलाइन जो जुआ है आपके मोबाइल में रहता है।
और जैसे आप सिगरेट निकाल के कभी भी पी सकते हो, वैसे ही आप अपना मोबाइल निकाल के कहीं पर भी gambling शुरू कर सकते हो। थाईलैंड में casino नहीं है, पर यहाँ पर भी लोगों को ऑनलाइन casino की बहुत लत है। मैंने कई लोगों को ऑनलाइन प्ले करते हुए देखा है। जमा करेंगे 500 बार जमा करेंगे प्ले करेंगे, 200 बार जमा करेंगे प्ले करेंगे। हालांकि मैंने सुना है कि थाईलैंड गवर्नमेंट ने भी लाइसेंस इशू कर दिया है, 2026 तक जाके यहाँ पे भी casino बन जाएगा OFFLINE. किस जगह बनेगा अभी मुझे मालूम नहीं। तो ऑनलाइन casino जो है ना वो बहुत ज़्यादा डेंजर है, उसकी वो ड्रग्स से ज़्यादा डेंजर है, शराब से ज़्यादा डेंजर है। क्योंकि ऑनलाइन casino जो है वो उसमें इलीगल वाली कोई चीज़ नहीं है कि जिसको आप छुप के करो, करते गए पकड़े गए तो आपको, पहले तो होता ना रेड पड़ गई बुक्की के पास, बुक्की पकड़े गए या कुछ फंटर पकड़े गए, अब तो वो सीन ही नहीं रह गया। तो थोड़ा सा संभल जाओ, ऑनलाइन को छोड़ दो। ऑनलाइन है दोनों ही जहर, दोनों ही जहर हैं, दोनों ही बर्बाद करेंगे आपको। पर एक में आपको शायद वक्त लगेगा और वक्त लगने की वजह से आप कुछ सोच समझ लो और शायद जुआ पहले छोड़ दो सब कुछ गंवाने से। पर ऑनलाइन में वक्त नहीं लगेगा, ऑनलाइन तो बहुत फास्ट है, बहुत फास्ट है। मैंने ऑनलाइन को हमेशा नकारा है। आप लोग बोलोगे अच्छा ऑनलाइन को इतना ही नकारा है तो फिर ऑनलाइन के वेबसाइट के बारे में क्यों बात करता है, उसके उससे पैसे लेके क्यों वीडियो बनाता है, प्रमोशन क्यों करता है? तो पहली बात, पैसे लेकर के वीडियो बनाना प्रमोशन नहीं होता है। बात समझो, प्रमोशन और पैसे लेकर के वीडियो बनाने में अंतर होता है। पैसे लेकर के वीडियो बनाना मतलब स्पॉन्सर्ड वीडियो है, मतलब वीडियो बनाने का पैसा दिया गया है। प्रमोशन का मतलब ये होता है कि आप वीडियो के अंदर उस वेबसाइट को या उस प्रोडक्ट को प्रमोट कर रहे हो। प्रमोट करने का मतलब होता है उसकी तारीफ करना और उसके गुण बताना, उसके उसकी तारीफ करना, उसके फायदे बताना, उसके फायदे बताने के साथ साथ ये बताना कि मैंने कितना फायदा लिया है, इसको बोलते हैं प्रमोशन। और आप पैसा लेकर के वीडियो बना रहे हो तो आप उस प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो कि ये प्रोडक्ट मौजूद है, पर आप लोगों को, और ये बात आप लोगों के ऊपर छोड़ रहे हो कि वो वहां पर आए या ना आए। पर जब आप उसकी तारीफें करते हो और उसके फायदे गिनवाते हो तब आप उसको प्रमोट कर रहे होते हो। That is the main difference between promotion and sponsor. ये फर्क होता है। स्पॉन्सर तो करेगा ना स्पॉन्सर, भाई मैं स्पॉन्सर कर रहा हूं तो भाई मेरा नाम तो बताना, कहीं पे पीछे लिख के बताओ, चाहे टी शर्ट पे लिख के बताओ, चाहे मुंह से बोल के बताओ, ये होता है स्पॉन्सर्ड वीडियो। प्रमोशनल वीडियो का मतलब होता है कि आप उसकी खासियतें बता रहे हो। जैसे गुटखे की ऐड करते हैं, वो कौन सा पान मसाला है जिसमें वो दो तीन सेलिब्रिटी आ रहे हैं बहुत तेजी से, बड़े बड़े स्टार उसके वो कर रहे हैं। अगर वो बोले कि ये एक पान मसाला है, ये पान मसाला है इस कंपनी का, इसके अंदर ये ये सामान डला हुआ है, खाना नहीं खाना आपके ऊपर है, आपकी मर्जी है। मतलब उसने पान मसाले का पैकेट उठा के दिखाया और उसके अंदर क्या क्या डला हुआ है वो बता दिया। ऐसा बहुत सारे लोग करते हैं। आप बारीकी से ध्यान से देखोगे तो कई ऐड ऐसी होंगी, कई कई बड़ी सेलिब्रिटीज इस तरीके से भी करते हैं। वो कहते हैं नहीं हम इसके बारे में बोल नहीं सकते, ठीक है हमारी फोटो लगा देना इस पर। पर वही पान मसाला जब वो अपने मुंह में गिरा करके दिखाते हैं, तब वो ये दिखा रहे हैं कि मैं ये खाता हूं, मैं इसको खाता हूं। तब जब आप उसको मालूम है कि करोड़ों लोग उनको फॉलो कर रहे हैं, जब ये जो खा रहा है तो फिर वो भी खाएंगे। ये होता है प्रमोशन। मैं जब वीडियो बनाता हूं पैसा लेकर के तो मैं हमेशा बोलता हूं कि ऑनलाइन आपको बर्बाद कर देगा, और जिससे पैसा लेके बना रहा हूं ये भी ऑनलाइन है, ये भी जुए का अड्डा, यहाँ भी बर्बाद हो जाओगे। क्या मैंने कभी वहां पर यह बताया कि मैंने एक लाख से पांच लाख बनाया, दस लाख बनाया, दोस्तों मैं यहाँ पर हमेशा जीतता हूं, या यहाँ पर जीतने के बाद मेरा विड्रॉल पांच मिनट में आ जाता है? मैंने ये तक भी नहीं बोला कि विड्रॉल कितनी देर में आता है। जितने भी मेरे आपने दो तीन चार वीडियो देखे होंगे, महीने में शायद एक या दो वीडियो में बनाता हूँ, उन एक दो वीडियो में भी मैंने ये तक नहीं बताया कि दोस्तों आप अगर आप यहाँ पे अभी आपने इतना अमाउंट जीत लिया तो दस मिनट के अंदर आपके खाते में पैसे आ जाएंगे, ये तक भी नहीं बोलता हूँ। सिर्फ इतना बोलता हूँ कि एक साइट है, ये भी एक जुए का अड्डा है, पैसा लेकर के वीडियो बना रहा हूँ, मुझे पैसे की जरूरत है, यहाँ पर जाना जाओ, और ऑनलाइन आपको बर्बाद कर देगा और जुआ आपको बर्बाद करेगा। यहाँ पर जाने का मतलब मैं बता रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर आप जाओगे तो जीत जाओगे। जीतना हारना आपके लालच और आपकी बुद्धि के ऊपर की वजह पे डिपेंड करता है। ऑनलाइन हमेशा गलत है। पैसे मुझे भी चाहिए, पैसे आपको भी चाहिए। आप लोग समाज सेवा के लिए नहीं जुआ खेल रहे हो कि जुए में जीत करके गरीबों को खाना खिलाने जा रहे हो या कारगिल फाउंडेशन में जाकर के डोनेशन देने वाले हो। आप अपने लिए जीत रहे हो। आपको जुआ में पैसा जीत करके कपड़े खरीदने हैं, गाड़ी खरीदनी है, शराब पीनी है, लड़कीबाजी करनी है, तो आपको समाज से तो पैसा आपको चाहिए, तो पैसा मुझे नहीं चाहिए। पर मुझे मालूम है कि मुझे पैसा किस कीमत पर चाहिए, मुझे कहाँ तक जाना है, मुझे अपने आगे बढ़ने की हद पता है। अगर मैं ये बोल दूं कि ये साइट पर मैंने इतने पैसे से खेला, इतने पैसे मेरे बन गए और मेरा विड्रॉल पांच मिनट के अंदर मेरे अकाउंट में पैसा आ गया, इस बात को बोलने का आप अंदाजा लगाओ मुझे कितनी कंपनियां कितना पैसा दे सकती हैं। क्योंकि I am not a YouTuber, I am a influencer. लोग मेरी बात सुनते हैं, मुझसे मिलने घर आते हैं, हर महीने तीस चालीस लोग पचास लोग तक मेरे घर आते हैं। लोग यूट्यूबर्स के घर नहीं जाते हैं, लोग इन्फ्लुएंसर के घर जाते हैं। मेरे व्यूज भले ही कम आते हो, पर जिन जो कम्युनिटी है वो बहुत सीरियस कम्युनिटी है, मैच्योर कम्युनिटी है। हाँ, जुआ खेल रही है, इसीलिए चार सौ से ज्यादा लोग ये हो चुके हैं जो ये कहते हैं कि यार हमने जुआ आपकी वजह से छोड़ दिया। सुनते हैं वो बात। मैं उनको बोलता हूँ आज जीत गए अच्छी बात है, दो दिन जीत जाओगे, दस दिन जीत जाओगे, एंड में हारोगे ही हारोगे। और जब तक भी जीत रहे हो हार का डर हमेशा तुम्हारे ऊपर बना रहेगा और ये डर ही तुम्हें लेके डूबेगा।
बाकी जिसको जो समझना है समझो, जिसको जो मानना है मानो। मेरे को अपने अपने बारे में जो बात करनी थी मैंने कर दी, क्योंकि मेरी सिंपल सी बात है, मेरी नज़र में मेरे व्यूअर्स या मेरे सब्सक्राइबर की इतनी औकात नहीं है कि मैं उनको सफाई दूं, है ना। आप मेरे कहने पर नहीं मेरा वीडियो देख रहे हो, मैंने नहीं बोला मेरा वीडियो देखो, मैंने नहीं बोला मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, आपकी मर्जी है आप देख रहे हो। जिस दिन आपकी मर्जी नहीं होगी आप नहीं देखोगे, तो आपके ऊपर है। तो इसलिए जब जो चीज आपके ऊपर है उसमें मैं कैसे आप लोगों की परवाह करूंगा, है ना। तो ये आपकी चॉइस है, ऐसे मेरी चॉइस है, तो मैं अपने व्यूअर सब्सक्राइबर की परवाह नहीं करता। जितने मर्जी व्यूज आ रहे हैं, घट जाए बढ़ जाए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और जो मेरी भाषा है वो उससे तो वैसे भी नहीं बढ़ने वाले, लोग देख तो लेंगे वीडियो पर वो सब्सक्राइब नहीं करेंगे, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरा ये वीडियो का मकसद यही था कि ऑनलाइन जो है वो बहुत खतरनाक है, ऑनलाइन से आपको बचना पड़ेगा। पहले तो जुए से ही निकलना पड़ेगा, और जुए में भी ऑनलाइन और ऑफलाइन में से ऑनलाइन सबसे ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि रात को दो बजे भी अगर आपकी आंख खुल गई टेंशन की वजह से, तब भी आप जुआ खोलने खेलने बैठ जाओ। अरे आप अगर आप देखो, आपके साथ ऐसा होता होगा कि आप सब कुछ ओके है, आज आपने प्ले किया, आपका टारगेट पूरा हो गया, आपने विनिंग अमाउंट विड्रॉल कर लिया, गेम बंद कर दी, सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा है, पर क्या होगा, दिमाग में कीड़ा शांत नहीं हुआ, फिर थोड़ी देर बाद चेक करोगे, फिर थोड़ी देर बाद चेक करोगे, आप चेक करोगे उस समय वही रिजल्ट चल रहा होगा जो आपके दिमाग में होगा। फिर आपको कहोगे, अरे यार अभी मेरे पैसे होते ना तो मैं अभी यहाँ पर ये लगाता तो ये आता, देख मैं ऐसे करता तो ये जीतता। और फिर आप क्या करोगे, फिर और पैसे डिपॉजिट करोगे, या अगर आईडी में पड़े होगे तो सीधा प्ले करना शुरू कर दोगे। ये तब बता रहा हूं जिस दिन आपका टारगेट पूरा हो जाएगा, जिस दिन आपको नहीं खेलना चाहिए। जुए का सिंपल सा नियम है, जितना कम खेलोगे उतना जीतने के चांसेस ज्यादा है। कोशिश करो जुआ नहीं छोड़ पा रहे तो कम से कम अल्टरनेट डे पे खेलो। कोशिश करो कि जुआ नहीं छोड़ पा रहे हो तो कम से कम ऑनलाइन की बजाय ऑफलाइन। ये रोने धोने रोने बंद कर दो कि goa दूर है, नेपाल दूर है, हम क्या करें। अरे goa नेपाल जाने आने का खर्चा जितना होता है ना, उसका सौ गुना खर्चा या दस गुना पचास गुना खर्चा तो आप लोग ऑलरेडी दे चुके हो हार के। ऑनलाइन में आपका पैसा घटेगा ही घटेगा, ये मेरे अपने अनुभव है। ऑनलाइन में बचने का मैंने पिछले वीडियो में तरीका बताया था कि अगर बचना है तो सिर्फ इतना कि भीड़ में गुमनाम रहो, छोटा खिलाड़ी बन के रहो, और think like a player, don't be like a gambler. Gambler और प्लेयर में क्या फर्क होता है, इसका मैंने वीडियो अभी पाँच सात दिन पहले डाला था, आप देख लेना अगर आपका मन करे तो। Okay, good bye, thank you.